कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी का न्यूनतम आय योजना का लोक लुभावन ऐलान। गरीब परिवारों को बहत्तर हजार सालाना न्यूनतम आय दी जाएगी। जिसकी आय बारह हजार प्रति माह से जितनी कम है, उन्हें आय का अंतर पूर्ण कर मासिक आय बारह हजार की जाएगी। निश्चित रूप से यह उत्साहवादी है कि कांग्रेस के अध्यक्ष गरीबों के बारे में सोचने लगे हैं, लेकिन योजना के साथ कुछ सवाल भी उठते हैं, जैसे कि गरीब परिवारों का चयन कैसे किया जाएगा? गरीब व्यक्ति टैक्स नहीं भरता, उसका नाम इनकम टैक्स लिस्ट में होगा नहीं, तो क्या यह लिस्ट कांग्रेस कार्यकर्ताओं द्वारा बनाई जाएगी? इस योजना से लगभग देश पर तीन दशमलव छह लाख करोड़ का भार पड़ेगा, जो भारत की कुल जीडीपी का एक दशमलव तीन प्रतिशत है। यह भार किस मद से निकाला जाएगा? कहीं कांग्रेस सरकार ने यह तो नहीं मान लिया कि उनकी सरकार रोजगार तो पैदा कर नहीं पाएगी, इसलिए मुफ्त ही रकम बांट दी जाए, या फिर पैसा लो वोट दो कांग्रेस सरकार की नीति है।